नमस्कार छात्रों, आप सभी का स्वागत है व्याकरण सीखने की एक नई शैली में। आज हम व्याकरण के पाठ लिंग को सरल शब्दों में समझेंगे। लिंग से संबंधित कुछ उदाहरण इस प्रकार हैं। पिता, माता, भाई, बहन, चाचा, चाची, दादा, दादी। संज्ञा के जिस रूप से व्यक्ति या वस्तु की जाति का बोध होता है, उसे हम लिंग कहते हैं। सभी संज्ञा शब्द पुरुष या स्त्री जाति की पहचान कराते हैं। ऐसे कुछ उदाहरण इस प्रकार हैं। दादा, दादी, पिता, माता, चाचा, चाची, भाई, बहन। पुरुष जाति अथवा स्त्री जाति का बोध कराने वाले संज्ञा शब्दों को लिंग कहते हैं। पुल्लिंग। पुरुष जाति का बोध कराने वाले शब्द पुल्लिंग कहलाते हैं। पुल्लिंग शब्दों के उदाहरण कुछ इस प्रकार हैं। दादा, पिता, चाचा, भाई, राजा, बूढ़ा, मोर, बैल। स्त्रीलिंग। स्त्री जाति का बोध कराने वाले शब्द स्त्रीलिंग कहलाते हैं। स्त्रीलिंग शब्दों के उदाहरण हैं दादी, माता, चाची, बहन, रानी, बुढ़िया, मोरनी, गाय। जिन शब्दों के अंत में ई लगा होता है, साधारणतः वे सभी शब्द स्त्रीलिंग होते हैं, जैसे लड़की, नौकरी, पढ़ाई, बेटी, चिट्ठी आदि। कुछ शब्दों में स्त्रीलिंग या पुल्लिंग की पहचान करना थोड़ा कठिन होता है। ऐसे वाक्यों में हम उन वाक्यों में प्रयुक्त क्रिया से यह पता लगाते हैं कि वह शब्द स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है। उदाहरण, मैंने खाना खाया, मैंने लीची खाई। इसमें आपको दिखाई दे रहा है कि खाया क्रिया से पता चलता है कि खाया भोज्य पदार्थ पुल्लिंग है, जबकि खाई शब्द से पता चलता है कि खाई गई वस्तु स्त्रीलिंग है। संज्ञा के साथ लगे विशेषण शब्दों को देखकर भी उनके स्त्रीलिंग या पुल्लिंग होने का पता चलता है। आइए इसे उदाहरण से समझें। पुल्लिंग पुराना मकान, स्त्रीलिंग पुरानी गाड़ी। नित्य पुल्लिंग। नित्य पुल्लिंग वह शब्द होते हैं जो हमेशा पुल्लिंग होते हैं, जैसे तोता, कछुआ आदि। इनके लिंग परिवर्तन के लिए हमें इन शब्दों के प्रारंभ में मादा शब्द का प्रयोग करना होता है, जैसे मादा तोता, मादा कछुआ आदि।
नित्य स्त्रीलिंग। नित्य स्त्रीलिंग वह शब्द होते हैं जो हमेशा स्त्रीलिंग रहते हैं, जैसे तितली, कोयला आदि। इनके लिंग परिवर्तन के लिए इनके शब्दों के आरंभ में नर शब्द का प्रयोग होता है, जैसे नर तितली, नर कोयल आदि। संज्ञा शब्द पुरुष और जाति से संबंधित कुछ उदाहरण इस प्रकार हैं। अध्यापक, अध्यापिका, पालक, पालिका, गायक, गायिका, माली, मालिन, धोबी, धोबिन, सुनार, सुनारिन। आशा करती हूँ यह पाठ आप सभी को समझ आ गया होगा। आपका दिन मंगलमय हो।